और इस पर मैंने एक लेटस थोर पी आएल किया है कि धर्म भी बंद इखना बंद किया है दर्म एक है बाकी सब क्या है पंद है और धर्म की कोई अंग्रेजी नहीं होती जैसे योग की कोई अंग्रेजी नहीं होती, ब्रम की कोई अंग्रेजी नहीं होती, कर्म की अंग्रेजी नहीं होती, बहुत सारे शब्द हैं की अंग्रेजी होती नहीं, इंग्लिस में शब्दी नहीं है, इंग्लिस में शब्द इसलिए नहीं है, कि वो सब उनके दिमाग के उपर की चीजे हैं जहां से अंग्रेजी आई है ना यह धर्म कर्म ब्रह्म योग यह सब उनके दिमाग से उनके उपर की चीजे हैं इसलिए वो शब्दी नहीं उन्होंने बनाए हमारे यहां से थे अपने शब्द बनाए मैंने प्याइल फाइल किया है अभी लेटिस्ट जाए कि सारे सारे जितने भी किताबे हैं और गौर्मेंट के डाकुमेंट हैं वहां से धर्म निर्पेक्षब धटाया जाए जितने फॉर्म है स्कूल एड्मिशन का फॉर्म हो चाहे रासन का फॉर्म हो चाहे बस सेटिफिक्ट फॉर्म वहां धर्म पूछना बंद किया ज जाता और भारत एक धार्मिक रास्ट है भारत धार्मिक रास्ट है भारत धर्मिजपेक्ष नहीं है इसलिए धर्मिजपेक्षद को अटाये जाए अगली P.I.L. सेकुलरिजम के खिलाब भी चल रही है और एक और भी P.I.L. करूंगा जल्दी कि राम दर्बार फिर से वापस लाए जाए सम्मिधान में भारत के सम्मिधान में राम लक्षमर्ड मता सीता का चित्र था एक पार्ट पे भगवान कृष्ण अर्जुन को अपदेश दे रहे हैं भारत के सम्मिधान के एक पार्ट पे हन्मान जी का चित्र था बारत के सम्मिधान के एक पार्ट पे भगव बगवान बुद्ध का चित्र था, एक पार्ट पे बगवान महावीर का चित्र था, एक पार्ट पे नालंदा विश्विद्याले था, एक पार्ट पे गुरकुल सिख्छा गुरकुल के स्कूल थे, एक पार्ट पे हडपा मोहन जोद्रो था, एक पार्ट पे हाथी बैल और घ राम चरित मानस पढ़ाने का कोई विरोध कर पाता क्या दोर से बोलिए जरा और राम दर्बार इसमें होता तो इसमें सेकुलर सब्स जुड़ पाता क्या अगर संविधान के जैसे भगवान कृष्णी की फोटो थी अर्जुन को उपदेश देते हुए अगर वो फोटो रही तो सुबह की प्रार्थना में स्कूलों में हनमान चलिसा पढ़ाने में कोई विरोध कर पाता गया यह सारे महापाप नहरू जी ने किये नहरू जी ने सारे चित्र हटवा दिये अब उन चित्रों को वापस लाने की भी लड़ाई करनी पड़ेगी लेकिन लड़ाई अकेल रहेंगे तो आपकी बात पांसो लोग तो पहुचेगी और आपंचार फेंड हो तो आप कितना अच्छा लिखते हो यह पांचार लोग पढ़ेंगे कुछ य्थी में डिया Mutta अईसज़र होंगी राका STOP को जाएंगे आप लिको पे लिखेश्बुक पे लिभ वहां से कौप आप ऐसा करेंगे तो ऐसे भी हो सकता कुछ आइडिया आपका मंसौर का हमें दिल्ली में बैठे-बैठे मिल जाए और बैठे-बैठे मिल जाए तो सकता मैं पी आयल भी कर दूँ इसलिए मैं हमसे आग्रह करता हूं कि आप लोग इस पे बोलना सुरू करें मानव निर्मित को भी भी समस्या ला इलाज दूसरी बात मानव निर्मित समस्या का इलाज किसको करना पड़ेगा मानव निर्मित समस्या का इलाज या तो भगवान राम के भक्तों को करना पड़ेगा तो कृष्ण के भक्तों को करना पड़ेगा महावीर जी के भक्तों को करना पड़ेगा द Ultimately, राम मंदिर की लड़ाई भगवान राम लड़ने थोड़ी आये, कहा लड़ी गई, सुप्रिम कोट में, किसने लड़ा, राम भगतों ने, ऐसी कोई बिमारी नहीं, जिसकी कोई दवाई नहीं, ऐसी कोई समस्या नहीं, जिसका कोई समधान नहीं, जोर से बोली है, ऐसी कोई समस्या नहीं, केवल एक घंटे का समय आप लोग देना सुरू करिए, लिखना सुरू करिए, जागरन सुरू करिए, आज की रेट में, जो कुछ सोसल मीडिया में लिखा जाता है, उसको सांसद विधायक मंद्री, मुख्यमंद्री सब पढ़ते भी हैं, हमें चुकि प हमें बिवस्थाओं को बदलना पड़ेगा, राम राज अस्थापित करना है, हमें नियम कानूनों को बदलना पड़ेगा, और नियम कानून घटिया होते हैं, तो समस्याएं बढ़ती हैं, नियम कानून बिवस्था अच्छी होती, समस्याएं ठीक होती हैं, इसका सबसे ब कि 390 खतलु आदा खतंग्वाल्त खतंग्त मुंवा से भ्लाय आप भता अब चलो बचे जित्ते बचली सों संस्थ कि लड़ाईं हमारे जीसे हैं 2-4 लोग हैं हम लड़ते रहते हैं लेकिन उसका जो इफेक्टिव होगा कहां संस्थ में संसद घ्र-बिछेयों को उठाएंगे अब संसद जौन झारव जौन पेटश जो यह रोज जाके उनके पास बैठो दूसरा कम सोसल मीडिया में लिखो सोसल मीडिया में लिखो उसको लोग पढ़ना सुरू करेंगे उसको देखेंगे इसका दो ही तरीका है आप लोग इतनी देर हमें सुने बहुत ध्यान से सुने जादा ही गंभीर हो के सुने बीच में हसना छोड़ इसके लिए भी आपको धन्यवाद देता हूं अगर कोई बहुत विसेश्क आपका एक प्रसन था बीच में खड़ी हो गई थी पताई कोई अभी इसका जवाब देने की बजाए में को इतने कहूंगा माना और निर्मित हर समस्या का समाधान संब्ड़े लाइल आज नहीं है जो समस्या भारत में है अगर वो सिंगापुर में नहीं है फ्रांस में नहीं है या अमेरिका में नहीं है इसका मतलब वो समस्या लाइल आज नहीं बड़ी सीदी सीवाद इसलिए जितने भी समस्या है अतंकवाद, अलगावाद, कट्टरवाद, जहाद, मजभी उन्माद, मावाद, नसलवाद, धर्मांतर, गुस्पैट, पत्थरबाजी, जो भी समस्या है इस सभी समस्याएं इनका इलाज है बस इनकी सही दवा ढूड़ने की जरूरत है सही दवा है, घटिया कानून बदले जाए, घटिया विवस्था बदली जाए, घटिया सिस्टम बदला जाए और उस वावित सी बाते बदले, आप डिमांड करोगे सप्लाई होगी अगर आप यह सोचोगे नहीं यार अपना कामधाम बढ़िया चलना, अपना गारी मकान हो गया, वैगनार आ गया, जो भी है, अपना फार्माउस बन गया, अपना सब कुछ ठीक हो गया, जरूरत क्या है, उस से नहीं बदलेगा आपको थोड़ा पेन लेना पड़ेगा, थोड़ा सोचना पड़ेगा, आप राम के भक्त हैं, तो 14 साल बनबास नहीं कमस्कम पढ़े, 14 मिनिट तो दीजिए, सोचिए तो, समस्या के मूल कारण को लिखिए तो, अस्थाही समाधान को लिखना तो सुरू करिए, भगवान राम की सबसे बड़ी पूजा यही होगी, कि राम राज ये अस्थापित करने में जो समस्या हैं आ रही है, उनको आप लिखना सुरू कर दिजिए, समझे भगवान राम की पूजा हो रहे हैं, जी सब, जो भगवान राम दर्मार का जिस तरह आपाया गया, इसके लिए तो नहीं पृपलिसर नहीं छाप सकता, उसके लिए, मैं समझ गया अचने, उसको चोड दरवाजे से निकाल दिया गया, और किसी पृपलिसर की इतनी हिम्मत नहीं है कि इसको छाप सके, जैसे अर्टिकल थरेटी-फाइवे पे छोड दरवाजे से निकाला गया था, लेकि किसी publisher की हिम्मत नहीं पढ़ती, article 35 छापने की, असले हमें article 370 तो पता था, क्योंकि हुच हपती थी, छपता था, लेकिन article 35 पता पता नहीं चलता था, क्योंकि हुच हपता नहीं ता, किसी किताब में नहीं पता इसलिए दुबारा रामदर्बाल लाने के लिए भगवान कृष्ण को वापस लाने के लिए भगवान बहुत को भगवान महावीर को वापस लाने के लिए भगवान हनमान जी को वापस लाने के लिए हनमान भगतों को थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा थोड़ा प्रयास करना पड़ेगा और प्रयास होई है जिस चीज़ की डिमांड होगी वह supply को अगर आपके क्षेमर्द में दम है और दिमांड जोर से हो रहा है सामूही को हो रहा है । लाखो की संख्या में हो रहा है तो supply होगी fund और जोर से डिमांड हो, लाखों की संख्या में हो, उसका एकी तरीका होता है, या तो जिसे दिल्ली घेर लो, जैसे आज कल तथा कथित किसानों ने घेरा हुआ है, तो वो तो नहीं कर पाएंगे आप लो, सब सब भी लोग है, तो दूसरा तरीका है, गर में बैटे बैटे उ को लिखना शुरू किया, बहुत भात धन्यवाद, बहुत बहुत आभाद, बारत बातागी, ऐसे बहुत सारे प्रस्नों का जवाब मेरे फेश्बूक पे रहता है, मेरा पेज है, गर आप लोगो वाह से जुढ जाएंगे, तो बहुत सारे से सवाल जैसे आपके मन में हैं, या कुछ और भी मन में आपको वाँ उत्तर मिलता रहे जैनुद